हेलो दोस्तों, कैसे हैं आप सभी? उम्मीद करती हूँ आप सभी भी बहुत अच्छे होंगे। दोस्तों, यदि आप एक हेल्दी Pregnancy conceive करना चाहती हैं और आप चाहती हैं कि काफ़ी जल्दी आप माँ बन जाए, तो कुछ ऐसी बातों का ध्यान जरूर रखिएगा जो कि आपकी बहुत मदद करेगी माँ बनने की जर्नी में। क्योंकि फ्रेंड्स, ये वो बातें होती हैं जो काफ़ी ज़्यादा हद तक आपके Pregnancy को रुकने नहीं देती हैं और काफ़ी कॉमन मिस्टेक है जो हर महिला करती ही करती है। पीरियड्स के 20वें या फिर 22वें दिन से आपको इन 7 से 8 बातों का ध्यान रखना है और ये आपके Pregnancy को बहुत सुनिश्चित करेगी। बहुत जल्दी जो आप Pregnancy का प्लान कर रही हैं, Pregnancy के लिए ट्राई कर रही हैं, वो सारे ही काम का रिजल्ट आपको पॉजिटिव मिलेगा। देखिए फ्रेंड्स, एक्चुअली में होता ये है कि हमारे शरीर जो है ना, वो Implantation यानी आरोपण के समय जब आपका ovulation हो जाता है, जब आप संबंध बना लेते हैं, आपका एक जो है वो सेल से मीटअप कर लेता है, उसके बाद वो यूट्रस में चला जाता है। क्योंकि आपको भी पता है कि यूट्रस में, गर्भाशय में बच्चा होता है, तो वो जो जगह है उसका काफ़ी ज़्यादा आपको जो है ख्याल रखना पड़ता है। और ये ख्याल कैसे रखा जाता है? देखिए फ्रेंड्स, एक्चुअली में होता ये है कि आपको कुछ सावधानियां बरतनी चाहिए। सावधानियों की वजह से फ्रेंड्स माँ बनने में बहुत मदद मिलती है। कभी भी आपका अर्ली मिसकैरेज नहीं होता है और कोई भी ज़्यादा दिक्कत Pregnancy conceive करने में नहीं होती है। सबसे पहले आपको बताना चाहूँगी कि जब आपके पीरियड्स आने वाले डेट के 7-8 डेज पहले टाइम बचा हो, उस समय से रिलेशन बनाना बंद कर दीजिए। Because uterus के अंदर जब आप रिलेशन बनाती हैं तो एक तरह का कॉन्ट्रैक्शन होता है, संकुचन होता है, और ये संकुचन कई बार पीरियड्स आने के लिए प्रेरित करता है आपके यूट्रस को, तो पीरियड्स स्टार्ट हो सकते हैं। इसका मतलब है कि अगर Implantation हो रहा था तो वो फेल हो जाएगा और अर्ली मिसकैरेज हो जाएंगे और आपको पता भी नहीं लगेगा। इस वजह से बहुत ज़्यादा आप इस समय रिलेशन से बच करके रहिए। 7 टू 8 डेज पहले मैं हाईली रिकमेंड करूंगी कि रिलेशनशिप में मत रहिए। इसके अलावा टिप नंबर 2, कई बार हमारा जो फीट होता है, तलवे होते हैं पैर के, वो ठंडे होते हैं। अब जो पैर का जो ठंडा तलवा है वो हमारे यूट्रस को भी ठंडा करता है। इस वजह से कोल्ड फीट कोल्ड यूट्रस से कनेक्ट करता है। आपकी यूट्रस का टेम्परेचर बहुत अच्छा होना चाहिए एक आरोपण के दिनों में। तो इस कारण से अभी जैसे ठंड का मौसम है, आप सॉक्स वेयर करिए, स्लीपर्स वेयर करिए घर के अंदर भी, और अगर आपका सोते समय भी पाँव ठंडा रहता है तो सॉक्स पहन के आप सो भी सकती हैं। इसके अलावा फ्रेंड्स, तीसरी बात का ध्यान रखना है कि खाने पीने की चीज़ों में गर्म तासीर वाली चीज़ें नहीं होनी चाहिए। अब गर्म तासीर की चीज़ें काफ़ी कॉमन है, हम पीने में भी लेते हैं और खाने में भी लेते हैं। कुछ फल और सब्जियां भी गर्म तासीर की होती है, जैसे आपने सुना होगा कि पपीता खाने से या फिर अनानास खाने से आपको मिसकैरेज हो जाते हैं, Pregnancy में ये सब नहीं खाना चाहिए। तो इससे क्या नुकसान होता है अर्ली Implantation के वक्त, ये भी आप जान लीजिए। कच्चे पपीते के अंदर लेटेस नाम का एक तत्व होता है जो आपके यूट्रस को अगेन स्टिमुलेट करता है, बहुत कॉन्ट्रेक्शन पैदा करता है, जिसकी वजह से अर्लियर स्टेज में मिसकैरेज होने की संभावना बढ़ती है, पीरियड्स जो है वो जल्दी आ जाते हैं। इस कारण से कच्चा पपीता नहीं खाना चाहिए। वैसे ही सेम अनानास का अत्यधिक सेवन भी नहीं करना चाहिए, इसमें भी कुछ ऐसे तत्व हैं जो आपकी यूट्रस को कॉन्ट्रेक्शन के लिए प्रेरित करते हैं। इसके अलावा जैसे कि आप खजूर खाती हैं या फिर आप बिना भिगोए हुए बादाम खाती हैं, तो बादाम का जो स्किन होता है वो भी बहुत हाईली टेम्परेचर वाला, इंक्रीज करने वाला कुछ ऐसा उसमें कंपोनेंट होता है। जो आप सब्जियां खाती हैं, कटहल हो गया, इसके अलावा ड्रम स्टिक की सब्जी हो गई, कुछ ऐसे नट्स होते हैं जैसे कि खजूर है। इसके अलावा फ्रेंड्स आप सीमित मात्रा में नट्स खाना अच्छी बात है, विटामिन्स बहुत होता है, लेकिन सीमित मात्रा में खाइए। बादाम को भिगो कर खाने के लिए आपको कहा जाता है, वैसे ही सेम एज it is लीजिए। और गर्म तासीर की चीज़ों से बच के रहिए, जैसे गुनगुना पानी हो गया और इसके अलावा चाय और कॉफ़ी हो गया, अत्यधिक इसका सेवन बिल्कुल भी मत टिप नंबर फोर ये है कि रात में बहुत देर तक, लेट नाइट तक जगने की जो हैबिट है उसको चेंज करिए। बहुत देर तक आप जब जगती हैं फ्रेंड्स तो उससे हमारे हार्मोन्स बाधित हो जाते हैं। जब किसी भी ह्यूमन बॉडी को रेस्ट करने का मौका मिलता है, जब आप स्लीप करती हैं, उसी समय आपके बॉडी में सारी चीज़ें व्यवस्थित होती हैं, हार्मोन्स अच्छे से काम करते हैं। और इसका सबसे बहुत ही अच्छा उदाहरण ये है कि जब आप किसी भी मरीज को देखेंगे तो आप देखेंगे कि नींद की गोलियां उसको दी जाती है, उसको ग्लूकोज चढ़ाया जाता है, उससे भी उसको नींद आती है। डॉक्टर्स रिकमेंड करते हैं कि इसको आराम करने दो, तब ये जल्दी रिकवर होगा, जल्दी ठीक होगी इसकी बॉडी। तो वो आप पे भी लागू होती है। आप काफ़ी ज़्यादा दिन भर में काम करती हैं, आपका दिमाग काफ़ी ज़्यादा टेंशन को फेस करता है, तो उन सब चीज़ों को रिलैक्स करने का मौका ही सही समय पे सोने से मिलता है। आप देर से सोएंगी, देर से उठेंगी, आपकी पूरी रूटीन ख़राब रहेगी, इससे आपको कहीं ना कहीं चिड़चिड़ापन भी होगा। एक सही टाइम फ्रेम बना लीजिए जिसमें आपको सो जाना चाहिए और रात को 9-10 बजे तक it's okay, बहुत ही अच्छा स्लीपिंग टाइम होता है, 8 घंटे की नींद आपको लेना ही चाहिए। अब टिप नंबर 5, आपको कभी भी टेंशन नहीं लेना चाहिए। पता है स्ट्रेस लेने से क्या होता है? स्ट्रेस हार्मोन आपके बाकी सारे हार्मोन्स को बढ़ने ही नहीं देते हैं। स्ट्रेस हार्मोन आपके relaxing hormone, happy hormones, pregnancy conceive करने के लिए पॉजिटिव हार्मोन्स जो होते हैं, प्रोजेस्टेरोन, एस्ट्रोजन, बीटा एचसीजी, इसके अलावा एलएच ल्यूटिनाइजिंग हार्मोन, इन सब चीज़ों को ख़राब करती है और इसका बैलेंस ख़राब होने की वजह से Implantation को सपोर्ट नहीं मिलता है और Implantation फेल हो जाता है। इस कारण से स्ट्रेसफुल लाइफ नहीं लेना है, आपको हैप्पी रहना है और अपने स्ट्रेस को कम करने के लिए आप क्या कर सकती हैं वो काफ़ी बेस्ट तरीके से आप खुद भी जानती हैं। वैसे ही कामों में इन्वॉल्व रहिए, अपने आप को बिजी रखिए जो कि टेंशन को ख़त्म करती हो। इसके अलावा फ्रेंड्स आप हमेशा ध्यान रखें कि आप बहुत ज़्यादा ट्रैवलिंग ना करें। इन दिनों में काफ़ी ज़्यादा ट्रैवलिंग करने की वजह से भी, मान लीजिए कि आप जिस रास्ते को जा रही हैं और टू व्हीलर से आप जा रही हैं और काफ़ी ज़्यादा वहाँ पे खड्डे हैं, तो आपको काफ़ी ज़्यादा जो है ना प्रॉब्लम होगी। वहाँ पे ट्रैवल करने से पेट भी काफ़ी ज़्यादा हिलता डुलता रहेगा। और इस समय ऐसे कंडीशंस में जब Implantation बॉडी कर रही है तो इस तरह के यात्राओं से बचना चाहिए और आपको लॉन्ग डिस्टेंस ऑफ ट्रैवलिंग भी नहीं करनी चाहिए। आपको बहुत रिलैक्स रहना चाहिए, घर पे रहना चाहिए, हैप्पी मूड में रहना चाहिए। बहुत ज़्यादा ट्रैवल से बचें, बहुत इंपॉर्टेंट हो तो ही ट्रैवल करें।
और दोस्तों।
दोस्तों आखिरी में ये भी बता दूं कि कभी भी हेयर वॉश जो है आप इन आखिरी के दिनों में मत करिएगा। मैंने हेयर वॉश की काफ़ी सारी वीडियोस बनाई हैं, आपको बताया है कि ovulation तक तो आप हेयर वॉश कर सकती हैं, लेकिन Implantation में हेयर वॉश रोक देना चाहिए। अब इसका लॉजिक क्या है, देखिए सब कुछ टेम्परेचर के ऊपर डिपेंड करता है। अगर बॉडी ठंडी हो जाती है हेयर वॉश करने की वजह से, ऑब्वियसली होगी जब आपका हेड कोल्ड हो जाएगा। और इसका काफ़ी अच्छे से बताया गया हमारे आयुर्वेद के इलाजों में। तो आयुर्वेद में वर्णन है कि आपका जो हेयर वॉश है वो आपके Pregnancy को कहीं ना कहीं बाधित करता है। Pregnancy प्लान करते वक्त जब आप आखिरी के कुछ दिनों में होती हैं, जब बच्चा जाकर ठहर रहा है यूट्रस के अंदर, तब आपको हेयर वॉश नहीं करना चाहिए। और दूसरी बात, ये काफ़ी ज़्यादा कॉमन है कि अगर आप पीरियड्स के एक दो दिन पहले हेयर वॉश कर लेंगे ना तो आपको पीरियड्स उसी दिन आ जाएंगे। आप इस बात को ज़रूर नोटिस करिएगा, अपने ऊपर भी ट्राई करिएगा। मैंने भी अपने ऊपर पर्सनली ट्राई करके देखा हुआ है और ये कोई साइंटिफिकली प्रूवन नहीं है, बट ये काफ़ी ज़्यादा लॉजिकली प्रूवन है। काफ़ी सारी फीमेल्स के साथ ऐसा होता है, इस वजह से हेयर वॉश में भी सावधानी आपको ज़रूर बरतनी चाहिए। और इस तरह से आप अपने आप को Pregnancy के लिए अगर सपोर्टिव कर लेंगी तो आपको ना ही मेडिसिन लेनी पड़ेगी, ना ही एडवांस ट्रीटमेंट का सहारा लेना पड़ेगा, आप नेचुरली कंसीव भी कर जाएंगी। उम्मीद करते हुए छोटी सी वीडियो आपके लिए बहुत हेल्पफुल थी। ऐसे ही वीडियोस को देखने के लिए आप जरूर चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए। आप चाहें तो मुझे अदर सोशल मीडिया प्लेटफॉर्म पे भी फॉलो कर सकते हैं, जैसे कि इंस्टाग्राम और फेसबुक पेज में, वहाँ पे भी काफ़ी इंफॉर्मेटिव वीडियोस शेयर करती रहती हूँ और इन्फॉर्मेशन भी। तो नेक्स्ट टाइम फिर से मिलूंगी एक नए वीडियो के साथ जो कि काफ़ी ज़्यादा हेल्पफुल होगी आपके लिए। आप तब तक रखिएगा अपना पूरा ध्यान। टेक केयर दोस्तों, थैंक्स फॉर वॉचिंग।